हेलो स्टुडेंट्स वेलकम बैक टू कलेक्शन फिस्टेड योट्यूब चैनल आज की इस एजुकेशनल वीडियो में आप लोग को विश्व पर्यवरन दिवस पर निबंद देने वाले हूं विचलिए स्टुडेंट्स सुरू करते हैं पेर पौधों से सजी धर्ती का सपना हो साकार विश्व पर्यवरन दिवस मनाने का बस यही आधार प्रस्तावना विश्व पर्यवरन दिवस एक अभ्यान है जो प्रतेक वर्ष 5 जुन को विश्व बर्मे पर्यवरन के नकरात्मक प्रभाओं को रोखने के लिए मनाया जाता है इस अभ्यान की सुरुवात करने का उद्देश से वातावरन की स्थेतियों पर ध्यान केंद्रित करने और हमारे ग्रह प्रित्वी के सुरक्षित भविस्य को सुरिश्चित करने के लिए पर्यवरन में सकरात्मक बदलाव का भाग बनने के लिए लोगों को प्रेवित करना है विश्व पर्यवरं दिवस का इतिहाज विश्व पर्यवरं दिवस की गोशने संयुक्त राष्ट महासबा के द्वारा मारप पर्यवरं के संयुक्त राष्ट सम्मेलन के अवशर पर 1972 में हुई थी हलाकि यह अभियान सबसे पहले 5 जून 1973 को मनाया गया या प्रतेक वर्ष 5 जून को मनाया जाता है और इसका कारिक्रम दिशिश रूप से संयुक्त राष्ट द्वारा गोशित किये गए बार्सिक विशे पर अधारित होता है या कारिक्रम एक सहर के द्वारा आयोजित किया जाता है जहां पर्यवरन से संबंदित विस्तेयों पर चप्चा की जाती है जिसमें बहुत सी गतिविदियों को सामिल किया गया है हमारी बातावरन की सुरक्षा के लिए विश्वभर में लोगों को कुछ सकरास्म गतिविदियों के लिए प्रुपसाहित और जागरुप परने के लिए यह दिन साइस राष्ट के लिए सबसे महत्रफुन दिल है अब यह सौ से अधिक देशों में लोगों तक पहुचाने के लिए बड़ा वैस्विक मंच बन गया है विश्व पर्यवरन दिवस पर आयुजिप की जाने वाली गतिविदियां विश्व पर्यवरन दिवस कारेकरम भारत में विशेश रूप से इसकुलू और कॉलेजों में विविन गतिविदियों के माध्यम से मनाया जाता है विद्यार्थियों के मद्धि जागुरुस्ता पैदा करने के लिए अध्यापक कुछ प्रवावी कारिक्रमों की आयोजन की योजना बनाते हैं जैसे निबंद लेखन, भासन देना, विशय चर्चा, स्लाइट सों, वीच प्रतियोगिता, कला प्रतियोगिता, सेमिनार, डानर प्रदर्शन, निधारित विशय पर कारिसालाएं आदि हमारे बातावरन भी सुरक्षा के संदर्व में विद्यार्थियों को सकरात्म गति विदियों के लिए प्रोचसाहित करते हैं पर्यवरन संरक्षन के उपाए पर्यवरन संरक्षन के लिए इसे प्रदूसित करने वाले कारकों पर नियंतरन रखना आवश्यक है इस द्रिष्टी से आन्वे क्विस पोटों पर पुल प्रतिबंद लगाया जाए। युवा वर्ग विसेस रूप से व्रिक्षर ओपन करे। पर्यवरन के सुबता के लिए जन जागरन का काम करे। विसैले अपसिस्ट वाले उद्योगों और प्लास्टिक कच्वे का चलावे, आधी उप्योग किये जा सकते हैं। ऐसे कारगार उपायों से ही पर्यवरन को प्रदूशन से मुक्त रखा जा सकता है। निसकर्श हमें इस अध्यान के सभी उद्देश्यों को वर्ष भर ध्यान में रखना चाहिए। हम लोगों को व्रिक्षर ओपन और स्वक्षिता के माध्यम से आसपास के छेत्रों को सुसोभित करना चाहिए। बैतर भविष्य के लिए पर्यवरन की सुरच्छा के लिए हमें अब हमारे देश में पर्यवरन के अनुकूल विकास को बढ़ावा देना चाहिए। हमारे पास रहने के लिए केवल ग्राह है या हमारा घर है और केवल हम ही इसके प्राक्रितिक सौंदरी को बनाये रखने के जिन्मिदार है। प्रदूशन ना होने देंगे जी भरके पेर लगाएंगे केवल एक नहीं बलकी हर दिन पर्यवरन दिवश मनाएंगे। इस्टुरेंट्स इसके साथ ये वीडियो कम्प्रीट हो गया। तो आपको बढ़ा अच्छा लगत वीडियो को लाइक कर दीजे। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रिस करके और पर प्रिस कर लिजे क्योंकि मैं आपके लिए ऐसा अजुकेशन रोज लाती रहती हूँ। इस्टुडेंट सदिया आपके से और टॉपिक पर निबंद चाहते हैं तो निशे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। थैंक्स पुर वाचिंग।